हेलो एवरीवन, इस वीडियो में आज हम सॉल्व करने वाले हैं class 10th का मैथ एनसीईआरटी बुक से chapter eight पॉइंट वन का question number ten. तो यहाँ पे सबसे पहले लिखेंगे solution, उसके बाद देखेंगे कि क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन में दिया है कि एक ट्रायंगल है पी क्यू आर, तो यहाँ पे एक ट्रायंगल बनाएंगे पी क्यू आर। ये क्या हो गया पी क्यू आर, और एंगल जो क्यू है वह राइट एंगल है। राइट एंगल कहने का मतलब क्या हो गया नाइन्टी डिग्री का। और पी क्यू यहाँ पे दिया हुआ है फाइव सेंटीमीटर, यहाँ पे लिख देंगे फाइव सेंटीमीटर। और P R plus Q R दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, यानी कि ये हो गया हमारा के पी आर और ये हो गया क्यू आर। तो दोनों को ऐड कर कर दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव। तो हमको यहाँ पे तीन चीज़ सॉल्व करना है, sine P, cos P, tan P. अब क्या करेंगे, तो क्वेश्चन में जो गिवन दिया है उसको पहले लिख देंगे। क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि पी क्यू जो है फाइव सेंटीमीटर है, P Q equal to five centimetre, और P R plus Q R, P R plus Q R equal to twenty five centimetre दिया हुआ है। अगर पी आर को यहीं पे रहने देंगे और क्यू आर को ले जाएंगे उस तरफ तो क्या हो जाएगा twenty five minus Q R, यानी कि पी आर कितना हो गया, पी आर हमारा हो गया twenty five minus Q R. Clear है। और यहाँ पे क्यू आर को हम लोग लेट कर लेंगे क्योंकि ये एक्स है, क्या कर लेंगे, लेट कर लेंगे, क्या है एक्स है। अब लिखेंगे in triangle P Q R, यहाँ पे यूज करेंगे पाइथागोरस थ्योरम का, उससे हमको इसका बेस और हाइपोटेनस मालूम हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे using Pythagoras theorem, using Pythagoras theorem. इसमें क्या होता है कि हाइपोटेनस का स्क्वायर इक्वल टू परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। तो हाइपोटेनस यहाँ पे क्या लिखा है twenty five minus Q R, आप लिखेंगे twenty five minus Q R का whole square equal to perpendicular का स्क्वायर मीन्स फाइव का स्क्वायर, और बेस कितना लिए हैं एक्स लिए हुए हैं, यहाँ पे लेट किए हैं कि क्यू आर क्या है एक्स है, तो यहाँ पे क्या करेंगे एक्स का स्क्वायर लिख देंगे। अब क्या हो जाएगा, ये ए माइनस बी के होल स्क्वायर पे पुट है। हम जानते हैं कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर होता क्या है, ए का square minus two A B plus B का स्क्वायर। ए यहाँ पे ट्वेंटी फाइव है, बी हमारा क्यू आर है। क्यू आर को एक काम करते हैं, क्यू आर को तो हमने माना है एक्स, तो यहाँ पे इसको मान लेते हैं ये क्या है, ये हमारा एक्स है, तो यहाँ मान लिए एक्स है। क्लियर है। यहाँ भी लिख देते हैं ये क्या है हमारा एक्स हो गया। तो यहाँ पे ए हो गया ट्वेंटी फाइव, अब बी हो गया एक्स। तो यहाँ पे लिखेंगे ट्वेंटी फाइव का square minus two a, a कितना है twenty five into b, b कितना है एक्स, आप प्लस लिखेंगे क्या बी का स्क्वायर, तो एक्स का स्क्वायर। क्लियर है। Is equal to क्या होगा फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, अब प्लस में हो जाएगा एक्स का स्क्वायर। अब यहाँ पे एक्स स्क्वायर और ये एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया। उसके बाद क्या लिखेंगे, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर हमारा होता है सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, ये हो जाएगा minus twenty five into two कितना होगा फिफ्टी एक्स इक्वल टू क्या हो गया ट्वेंटी फाइव। अब क्या करेंगे, इस twenty two six hundred twenty five को इक्वल टू के लाएंगे इस तरफ, तो यहाँ पे ये प्लस में उधर हो जाएगा माइनस में, ये हो गया माइनस फिफ्टी एक्स और ये हो गया twenty five minus six hundred twenty five. तो यहाँ से ये हो गया माइनस फिफ्टी एक्स, ये हो गया माइनस सिक्स हंड्रेड। अब यहाँ से ये जो कैंसिल हो गया, यहाँ पे बच गया x equal to six hundred by fifty. इसको यहाँ से जब कैंसिल करेंगे तो हमारा यहाँ पे x कितना आ जाएगा ट्वेल्व, कितना आ जाएगा ट्वेल्व। और x किसको माने थे, तो क्यू आर को माने थे, यानी कि हमारे यहाँ पे पी आर कितना हो जाएगा हाइपोटेनस, तो ट्वेंटी फाइव माइनस एक्स यहाँ पे माने हुए हैं कि पी आर कितना है ट्वेंटी फाइव माइनस एक्स, ये क्यू आर हमारा एक्स है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे आगे लिख देंगे इसको जस्ट आगे कि ट्वेंटी फाइव माइनस ट्वेल्व, यानी कि ये आ गया थर्टीन। क्लियर है, यानी कि हमारा हाइपोटेनस हो गया थर्टीन और ये कितना हो गया ट्वेल्व। तो पूछ रहा है कि साइन पी कितना होगा, तो यहाँ पर रखेंगे साइन पी, साइन पी यानी कि हेड ये हो गया, और जो हेड होता है वो अपने सामने क्या रखता है परपेंडिकुलर को, तो ये साइड क्या होगा परपेंडिकुलर, तो पी बाई हाइपोटेनस, तो पी दिया है ट्वेल्व और यहाँ पे दिया हुआ है हाइपोटेनस थर्टीन। क्लियर है। फिर पूछ रहा है कॉस पी कितना होगा, अब लिखेंगे कॉस पी, तो ये हो गया परपेंडिकुलर, तो ये हो जाएगा बेस, इसका होता है बेस अपॉन हाइपोटेनस, और ये हो गया टेन पी, तो क्या हो गया टेन पी। टेन का होता है परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेनस, लेकिन यहाँ पे ये हेड है तो ये हो गया परपेंडिकुलर और ये हो गया हाइपोटेनस, तो यहाँ पे लिखेंगे ट्वेल्व बाई फाइव। ये क्वेश्चन हमारा बन गया। I hope you कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। हमने क्या किया, पहले हमने क्या किया कि यहाँ से हाइपोटेनस और इसका बेस निकाला, तो यहाँ पे हमारा हाइपोटेनस आ गया थर्टीन, अब बेस आ गया नहीं सॉरी बेस नहीं परपेंडिकुलर क्या आ गया ट्वेल्व। तो उसके बाद हमारा क्या हो गया, साइन पी कॉस पी और टेन पी यहाँ पे निकल गया। तो I hope you कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। Come to the next question.